नमस्कार, आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे J. B. Priestley का निबंध On Doing Nothing, कुछ ना करने पर। यानी J. B. Priestley यहाँ आपको रिकमेंड करेगा, यहाँ आपसे सिफारिश करेगा और यहाँ आपसे गुजारिश करेगा कि भाई ज़िंदगी में कुछ ना करो, शांति से बैठे रहो। तो इसकी बात को कहीं सीरियसली मत ले लेना, कल से ऐसा ना हो फिर पढ़ना ही बंद कर दो आप लोग। तो पढ़ तो लीजिए, लेकिन आपको इसको अपनाना नहीं है, अडॉप्ट नहीं करना है। बस आ, कुछ हंसी आएगी, कुछ आप मुस्कुराएंगे थोड़ा इसकी बातों पर, आ, लेकिन अपना मत लेना, अडॉप्ट मत कर लेना बातों को। चलिए शुरू करते हैं। I had been staying, मैं ठहरा हुआ था, with a friend of mine, अपने एक दोस्त के साथ, एन आर्टिस्ट, यानी जो दोस्त है वो एक कलाकार है, एंड डिलाइटफुली लेजी फेलो, और बड़े खुशगवार और आलसी व्यक्ति है वो जो मेरा दोस्त है। एट his cottage, उसकी कुटिया पर, among the Yorkshire fells, Yorkshire जगह का नाम है और फेल्स वहाँ की निर्जन पहाड़ियाँ। तो यॉर्कशायर की जो निर्जन पहाड़ियाँ हैं उनके बीच मेरे दोस्त की कुटिया है। बड़ा ही बेहद आलसी आदमी है, लेकिन एक कलाकार है। और some ten miles from a railway station, और जो उसकी कुटिया है लगभग दस मील दूर है रेलवे स्टेशन से। And as we had been fortunate enough, and और एज जैसा कि, we had been हम थे, फॉर्चुनेट भाग्यशाली, एनफ पर्याप्त, टू एनकाउंटर, एनकाउंटर माने हमारा सामना हुआ या हमको मिला, a sudden spell of really warm weather. A sudden अचानक, स्पेल माने होता है मंत्र या झोंका या जादू, तो हमें एक अचानक से या पीरियड आप कह सकते हैं, तो एक ऐसा अवधि मिली हमको, एक ऐसा समय मिला, ऑफ रियली मीन्स वास्तविक या वास्तव में, वार्म वेदर गर्म मौसम का। और मैं आपको बार बार बताती हूँ कि यूरोप में क्योंकि बहुत सर्दी पड़ती है तो वहाँ गर्म मौसम बहुत अच्छा माना जाता है। हमारे यहाँ तो भैया बड़ी गर्मी पड़ती है गर्मी के मौसम में, मई जून में, आ, लेकिन यूरोप में गर्मी का मौसम बड़ा सुहावना होता है। तो सौभाग्य से ऐसा हुआ कि मौसम थोड़ा गर्म था। डे आफ्टर डे, दिन ब दिन, we had set off, हम निकल जाया करते थे, इन द मॉर्निंग, सुबह के time, taken the nearest moorland track, taken हम ले लिया करते थे, पकड़ लिया करते थे, the nearest सबसे पास का, मूरलैंड माने बंजर जमीन का, ट्रैक माने रास्ता।
क्लाइम्ड चढ़ जाया करते थे, लेजरली बड़े आराम से चढ़ते रहते थे, अनटिल जब तक के we had reached हम पहुँच नहीं जाते थे, समवेयर कहीं, अबाउट टू थाउजेंड फीट लगभग दो हज़ार फीट एबव माने ऊपर सी लेवल समुद्र तल के, एंड हैड then spent और तब स्पेंट माने बिताना, और तब हम बिताया करते थे लॉन्ग गोल्डन आफ्टरनून्स लंबी सुनहरी दोपहर, लाइंग फ्लैट सीधे लेटे हुए, ऑन आर बैक्स अपनी पीठ पर यानी पीठ के बल चित्त लेट कर बिताया करते थे, डूइंग नथिंग कुछ ना करते हुए। There is no better lounging place यानी कोई भी बेहतर लाउंजिंग प्लेस कह सकते हैं, आराम गाह, आराम की जगह नहीं होती, देन अ मूर एक बंजर जगह से, एक बंजर जमीन से। It is a kind of clean bare ante chamber. It is ये होती है जो मूरलैंड होती है, बीहड़ जो होता है, बंजर जगह जो होती है, एक काइंड ऑफ एक प्रकार का क्लीन साफ सुथरा, बेयर मीन्स खाली, एंटी चैम्बर, एंटी चैम्बर आप कह सकते हैं दोबारी, यानी एक तो होता है मेन कमरा, एक उससे पहले का जो छोटा सा कमरा होता है उसको दोबारी बोलते हैं हमारे यहाँ तो, तो वो एंटी चैम्बर कहलाता है। तो एक खाली सा दोबारी होती है टू हेवन स्वर्ग जाने के लिए। Beneath it its apparent monopoly, beneath माने नीचे, इट्स इसकी, एपरेंट यानी नेचुरल स्वाभाविक, ओब्वियस, मोनोपोली मीन्स एकता, एक जो एक किसी चीज़ की डोमिनेंस होती है ना, तो वो, अच्छा मोनोपोली नहीं है, मैं भी, मेरी आंखें भी थोड़ी कमज़ोर हो गई हैं बच्चों, ये मोनोटोनी है। मोनोटोनी क्या होती है? नीरसता। तो बिनीथ इट्स एपरेंट मोनोटोनी, इसकी जो ओब्वियस यानी व्यक्त मोनोटोनी होती है, उबाऊपन होता है, नीरसता होती है, that offers no immediate excitements. That offers माने जो प्रस्तुत करती है, और नो आ गया तो आ, मतलब हुआ कि जो कि प्रस्तुत नहीं करती है कोई भी, इमीडिएट मीन्स तुरंत, एक्साइटमेंट माने उत्तेजना, यानी ये एक ऐसी जगह होती है, नीरस जगह होती है जहाँ कोई किसी प्रकार की उत्तेजना नहीं होती, कोई उत्साह नहीं होता व्यक्ति का, और no absorbing drama of sound and colour, और ना ही कोई एब्जॉर्बिंग माने आकर्षित करने वाला, अट्रैक्टिंग, ड्रामा नाटक होता है, ऑफ साउंड एंड कलर यानी आवाज़ों का और रंगों का।
ऐसा कुछ होता ही नहीं जहाँ बंजर है, ऊसर ज़मीन है, वहाँ पर ना फूल खिलते हैं, ना कोई आवाज़ होती है, ना चिड़ियाँ चहचहाती हैं, तो ना कोई साउंड ना कोई colour. There is a subtle variety, वहाँ पर होता क्या है, एक सटल माने बड़ी सूक्ष्म वैरायटी विविधता होती है of its slowly changing patterns. इसके स्लोली माने बहुत धीमे धीमे चेंजिंग बदलते हुए पैटर्न्स नमूने ऑफ क्लाउड बादल के, एंड शेडो और परछाइयों के, एंड टिंटेड हॉराइजन्स, टिंटेड होता है कलर्ड और रंग बिरंगे क्षितिज के। तो वहाँ क्योंकि फल फूल पौधे चिड़िया ये सब ज़्यादा कुछ नहीं होता, बंजर ज़मीन है, ऊसर ज़मीन में कहाँ कुछ होता है, तो वहाँ दिखता क्या है, क्लाउड्स दिखते हैं, हॉराइजन क्षितिज दिखता है, क्लाउड्स बादल परछाइयाँ यही सब दिखते हैं। सफिशिएंट जो कि पर्याप्त होते हैं, to keep up a flicker of interest, to keep up बनाए रखने के लिए, अ फ्लिकर माने एक किरण, एक चिंगारी, ऑफ इंटरेस्ट माने रुचि की, इन द माइंड यानी दिमाग में, ऑल डे सारे दिन। तो यही काफ़ी होता है एक आलसी आदमी के लिए। With its velvety patches, velvety होते हैं मखमली और पैचेस होते हैं बीच बीच में जो थेगले होते हैं, धब्बे होते हैं, तो इसके मखमली धब्बों के बीच no bigger than drawing room carpet, जो कि ड्राइंग रूम यानी जो हमारा बैठक वाला कमरा होता है उसमें जो कारपेट बिछा होता है उससे बड़ा नहीं होता। No bigger than a drawing room carpet of fine moorland grass, बढ़िया सी बंजर भूमि की घास। इट्स सरफेसेस इनवाइट, इसका जो सतह होती है मखमली घास की, इनवाइट यानी आमंत्रित करती है, रिपोज आराम को, यानी हम लोगों को आमंत्रित करती है कि भाई आओ और थोड़ा सा यहाँ पर बैठ के लेट के आराम कर लो। इट्स रिमोटनेस, इसकी रिमोट यानी जब जो ये दूर होती है ना कोई चीज़ तो उसको रिमोट बोलते हैं। रिमोट से आप टीवी भी चलाते हैं तो दूर से ही तो चला लेते हैं, वैसे टीवी हाथ से चलाना पड़ता था पहले जब रिमोट नहीं होते थे। तो इट्स रिमोटनेस यानी इसकी दूरी, इसकी एकांतता, इस इट्स परमानेंस इसकी स्थिरता, परमानेंट कोई चीज़ स्थायी होती है ना, तो इट्स परमानेंस यानी इसकी स्थिरता। Its old and sprawling indifference, its इसका ओल्ड माने पुराना, एंड स्प्रॉलिंग माने फैला हुआ, इनडिफरेंस मीन्स उदासीनता, टू मैन मनुष्य के प्रति, एंड his concerns और उसकी चिंताओं के प्रति। Rest and cleans the mind, rest माने आराम दिलाती है, एंड क्लींस और साफ कर देती है, the mind दिमाग को। ऑल the noises सारे शोर, ऑफ the world संसार के, आर ड्राउंड डूब जाते हैं, in the one monotonous cry एक ही जो मोनोटोनस उदासीन नीरस क्राई होती है, आवाज़ होती है ऑफ कर्ल्यू। कर्ल्यू एक जल पक्षी होता है, जल मुर्गी बोल सकते हैं आप, तो बस उसकी आवाज़ आती है। आपने देखा होगा समुद्र किनारे मुर्गियाँ जैसी होती हैं, पक्षी होते हैं, तो वो कर्ल्यू वो पक्षी है। डे आफ्टर डे, दिन ब दिन, then तब, फाउंड अस हमको पाया, हर दिन ने यानी एक के बाद एक दिन ने हमको पाया, फुल स्ट्रेच्ड पूरी तरह फैले हुए, लेटे हुए, अपॉन the मूर ऊसर ज़मीन पर, लुकिंग अप ऊपर की ओर देखते हुए, एट the sky आकाश को, एंड गेजिंग और घूरते हुए, ड्रीमीली सपने देखते हुए, एट the distant horizon दूर क्षितिज में। It is not strictly true, ये पूरी तरह सच नहीं है, ऑफ कोर्स वास्तव में ये पूरी तरह सच नहीं है, टू से कहना, दैट के we did absolutely nothing कि हमने बिल्कुल ही कुछ नहीं किया। कुछ तो किया हमने, अब जो किया वो भी सुन लीजिए कि उन्होंने आखिर किया क्या। फॉर क्योंकि we smoked हमने धूम्रपान किया, ग्रेट क्वांटिटीज ढेर सारी मात्रा में, ऑफ टोबैको तंबाकू, तो हमने तंबाकू पिया, एट हमने खाए सैंडविचेस सैंडविच खाए, एंड लिटिल स्टिक्स और छोटी छोटी स्टिक्स खाई ऑफ चॉकलेट चॉकलेट की। अब ये सोचो, इस बंदे से ये पूछो कि जब काम नहीं करोगे, सारा दिन ऐसे ही लेटे रहोगे, पड़े रहोगे, तो ये टोबैको कहाँ से आएगा, इसके लिए पैसा कहाँ से आएगा, सैंडविचेस के लिए पैसा कहाँ से आएगा, और ये जो चॉकलेट जो तुमने चबाई हैं इनके लिए पैसा कहाँ से आएगा। तो बच्चों इसकी बातों में नहीं आना है, ये नहीं है कि कल से पड़े रहो इसी की तरह। हाँ, तो हमने ये किया साहब, हमने तंबाकू पिया, हमने सैंडविचेस खाए और हमने छोटी छोटी चॉकलेट की स्टिक्स खाई। ड्रिंक हमने पिया from the cold bubbling streams, ठंडी बुलबुले उठती हुई स्ट्रीम्स धाराओं से, that spring up जो कि निकल आती हैं, यानी झरने निकल आते हैं ना पहाड़ों में, तो जो कि निकल आते हैं फ्रॉम नोवेयर, यानी कहीं से भी अचानक से निकल आते हैं, पता नहीं चलता कहाँ से निकले। गर्गल, गर्गल कलकल की आवाज़ होती है पानी की। For a few score yards, कुछ स्कोर यार्ड्स, कुछ गज तक वो चलते जाते हैं। और फिर क्या होता है, ये स्कोर बीस को बोलते हैं, तो ए फ्यू स्कोर मतलब बीस का आप गुणा कर लीजिए, यानी बीस दूनी चालीस, तिया साठ, चौक अस्सी, पंजे सौ, तो मतलब फ्यू यार्ड्स तो लगभग सौ गज तक, दो सौ गज तक जितने भी हैं, तो वो कलकल करते हैं। Then disappear again, और फिर वापस गायब हो जाते हैं। अच्छा, ये कुछ जैसे वर्ड्स हैं ना, इनको आप नोट कर लीजिए, जो आपको टफ लगे वर्ड्स, डिफ़िकल्ट लगे, तो बीच बीच में वीडियो पॉज करके उनको आप नोट करते जाइएगा।
आप जैसे कि वो पानी कहाँ से पीते हैं तो स्ट्रीम से पीते हैं, ऐसा कुछ आपसे पूछा जा सकता है। Then disappear again और फिर वो झरने क्या होते हैं, वो धाराएँ स्ट्रीम्स होती हैं, गायब हो जाती हैं फिर से। अकेजनली कभी कभी we exchanged हमने एक्सचेंज किए, यानी उसने मुझे सुनाया, मैंने उसको सुनाया और रिमार्क एक टिप्पणी और टू या दो। यानी कभी कभी हम लोगों ने रिमार्क भी एक्सचेंज किए मतलब कि एक दूसरे को कुछ टिप्पणियाँ दी कि भाई जैसे आज धूप काफ़ी निकल रही है, या देखो वो बादल घने हैं, या देखो वो बादल कितने सुंदर लग रहे हैं, इस तरीके की रिमार्क्स हमने एक्सचेंज किए कभी कभी But we probably came as close but लेकिन वी हम प्रोबेबली संभवतः केम पहुँच गए एज क्लोज इतना करीब टू Doing Nothing कुछ ना करने के एज जितना के it is possible ये संभव है फॉर टू मेंबर्स दो सदस्यों के लिए ऑफ our race हमारी प्रजाति के, यानी दो मनुष्यों के लिए जितना संभव है उतना हम कुछ न करने के करीब पहुँच गए। We made nothing हमने कुछ बनाया नहीं। Not even any plans यहाँ तक कि हमने कोई योजना भी नहीं बनाई। Not a single idea एक भी विचार नहीं एंटर्ड घुसा आर हेड्स हमारे दिमागों में। We did not even indulge हम इंडल्ज माने शामिल हुए, हम उसमें भी नहीं मशगूल हुए। इन that genial boasting वो जो जीनियल माने प्योर होता है बोस्टिंग माने जो शेखी बघारते हैं तो वो जो बड़ी बड़ी शेखी बघारते हैं उसमें भी हम मशगूल नहीं हुए। और जो बोस्टिंग है which is the usual pastime usual माने फ्रीक्वेंट यानी नेचुरल यानी कि स्वाभाविक जो कि स्वाभाविक पास टाइम माने मनोरंजन होता है, जो कि स्वाभाविक मनोरंजन होता है ऑफ टू फ्रेंडली मेल्स दो दोस्ताना पुरुषों का, मर्दों का। अगर दो दोस्त मर्द होते हैं तो उनका वो क्या करते हैं, बोस्टिंग करते हैं, शेखी बघारते हैं अपनी अपनी, मैंने ये किया, मैंने वो किया। इन कॉन्फ्रेंस माने बातचीत में। समवेयर फार अवे यानी समवेयर कहीं, फार अवे दूर, आर फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स हमारे दोस्त और रिश्तेदार, वर हमिंग गुनगुना रहे थे, एंड बसलिंग और व्यस्त थे, काम कर रहे थे, शेपिंग कुछ बना रहे थे, एंड कंट्राइविंग और कहीं षड्यंत्र रच रहे थे, प्लानिंग कहीं योजना बना रहे थे, डिस्प्यूटिंग कहीं झगड़ रहे थे, गेटिंग कहीं कमा रहे थे, स्पेंडिंग कहीं खर्च कर रहे थे। यानी हम तो मज़े में पड़े हुए थे वहाँ पर और हमारे दूर कहीं रिश्तेदार दोस्त लोग ये सब कुछ कर रहे थे, जितनी बातें अभी बताई हैं।
बट लेकिन we were, हम तो थे एज गॉड्स, देवताओं की तरह, सॉलिडली बड़े ठोस तरीके से, ऑक्यूपाइड व्यस्त, इन Doing Nothing कुछ ना करने में। आर माइंड्स हमारे दिमाग, इमेक्यूलेट वैकेंसीज, आप कह सकते हैं कि पवित्र या फिर पूरी तरीके से वैकेंसीज माने खाली थे। हमारे जो दिमाग थे एकदम पवित्र तरीके से, जैसे देवताओं के दिमाग होते हैं वैसे ही खाली थे। बट लेकिन व्हेन जब आर लिटिल आर हमारा छोटा अवधि घंटा या समय ऑफ आइडलिंग यानी ऐसे आराम करने का वॉज डन समाप्त हो जाता था, एंड we descended और हम उतरते थे या फिर हम उतरे थे फॉर the last time अंतिम बार, एज फ्लश्ड इतने लाल पड़े हुए, एज सनसेट्स जैसे कि सूर्यास्त होता है। We came down तो हम नीचे आए, इनटू this world इस संसार में, ऑफ मैन मनुष्यों के, एंड न्यूज़पेपर ओनर्स और अखबार के मालिकों के, ओनली टू डिस्कवर केवल ये पता लगा लगा हमको, हम केवल ये पाने के लिए दैट के we had just been denounced हमारी अभी अभी आलोचना की गई थी by mister Gordon Selfridge, mister Gordon Selfridge के द्वारा। तो ये कोई हस्ती नहीं है मिस्टर गॉर्डन सेल्फ्रिज, ये एक काल्पनिक चरित्र है, काल्पनिक नाम है कि मिस्टर फलां फलां के द्वारा हमारी आलोचना की गई थी कि भाई हम ऐसे ही समय बर्बाद कर रहे हैं, कुछ भी काम काज नहीं कर रहे। हमारे यहाँ भी तो ऐसे आलसी लोगों के लिए बहुत सारी कहावतें हैं ना, काम काज न काज का, दुश्मन अनाज का, ऐसे बोला जाता है। तो ऐसे ही हमारी आलोचना हो रही थी, हमें ये पता चला। When and where कब और कहाँ, he had been denouncing us वो हमारी आलोचना कर रहा था। I do not know मुझे नहीं मालूम। नॉर do I know ना ही मुझे ये मालूम, what hilarious company कि कौन सा, हिलेरियस माने हास्य से भरा हुआ, कंपनी माने संगति, कि मतलब किन लोगों ने, किन हास्य प्रिय लोगों ने, हैड इनवाइटेड यानी आमंत्रित किया था, एंड रिसीव्ड और प्राप्त किया था, his confidences यानी उसके भाषणों को, उसकी बातों को। स्ट्रेंज थिंग्स हैपन बड़ी अजीब अजीब चीज़ें होती हैं, एट this season इस मौसम में, व्हेन जब, the unfamiliar सन यानी अपरिचित सूरज, राइपेंस पकता है या पका देता है, आर एक्सेंट्रिसिटीज, एक्सेंट्रिसिटी होती है सनक, हमारी सनक को, हमारे झक्कीपन को। It was only last year ये पिछले साल की बात है, और the year before या फिर त्योरस की बात है, यानी उससे भी पिछले साल की बात है, दैट के some enterprising person who had organised सम एंटरप्राइजिंग यानी कोई बड़ा साहसिक व्यक्ति, यानी बड़ा उत्साह से भरा हुआ व्यक्ति, नए नए काम करने का जिन लोगों को शौक होता है, ऐसा व्यक्ति who had organised जिसने ऑर्गेनाइज किया था, जिसने मतलब संगठित किया था या बनाया था अ कंडक्टेड टूर कंडक्टेड यानी जिसमें कंडक्टर साथ में चलता है, टूर होती है यात्रा, जैसे लोग जाते हैं ना समूह में यात्रा करने जाते हैं तो उसमें ड्राइवर कंडक्टर उन्हीं की बस होती है, वही लेके जाते हैं, वही बताते हैं कि भाई यहाँ यहाँ घूमना है, इत, इतने दिन लगेंगे, ये सब, तो सब सारी प्लानिंग उन्हीं की होती है। टूर एजेंसीज होती है ना, तो वो प्लान करती हैं। तो ऐसा ही एक व्यक्ति था enterprising person who had organised a conducted tour, जिसने एक टूर ऑर्गेनाइज किया, यानी एक यात्रा का की व्यवस्था की, टू the continent, यानी कंटिनेंट कहते हैं महाद्वीप को, तो यूरोप एक कंटिनेंट है, यानी यूरोप की या महाद्वीप की यात्रा की उसने व्यवस्था की, अरेंज्ड माने व्यवस्था की। एज अ बेट, बेट होता है चारा, एक चारे के रूप में, यानी फंसाते हैं ना लोगों को, तो एक चारे के रूप में for the more intellectual holiday makers, जो ज़्यादा इंटेलेक्चुअल माने बौद्धिक, हॉलीडे मेकर्स यानी जो छुट्टियाँ मनाने के शौकीन लोग हैं उनको फंसाने के लिए। और ये कैसे उन्होंने ऑर्गेनाइज किया, दैट के a series of lectures, A A दो बार टाइप हो गया है, तो एक सीरीज यानी कि एक श्रृंखला ऑफ लेक्चर्स, लेक्चर्स की शुड बी गिवन, दी जाएगी टू the party, इस पार्टी को यानी इस समूह को, इस ग्रुप को जो जो यात्रा पर जाएँगे, बाय एमिनेंट ऑथर्स, जाने माने लेखकों के द्वारा, एट वेरियस प्लेसेस, विभिन्न स्थानों पर, एन रूट, रास्ते में। तो भाई इंटेलेक्चुअल लोगों को क्या चाहिए कि बड़े बड़े ऑथर्स को सुनने को मिल जाए, तो इससे अच्छी क्या बात हो सकती है। तो इस तरीके से उनको फंसाया गया। द हैप्पी टूरिस्ट्स, बड़े खुश मिजाज यात्री, सेट आउट, निकल पड़े। एंड their conductor, और उनका जो कंडक्टर था जो उनको यात्रा पर ले जा रहा था, was a good, was as good as his world, वो उतना ही भला था जितना कि उसका संसार। यहाँ वर्ल्ड भी हो सकता है, वर्ल्ड की जगह, यानी जितने अच्छे उसके शब्द थे उतना ही अच्छा वो था, ये भी हो सकता है, यहाँ मिसप्रिंट हो। फॉर बिहोल्ड, क्योंकि देखो, at the very first stopping place, पहले ही ठहरने के स्थान पर, Dean Inge gave them, Dean Inge ने उनको दिया एन एड्रेस, एक संबोधन, on the modern love of pleasure, आधुनिक जो प्यार है प्लेजर का, यानी आनंद का, मजे का, उस पर एक लेक्चर दिया। But whether Mister Selfridge had been addressing, बट लेकिन वेदर कि क्या मिस्टर सेल्फ्रिज यानी ये जो एक काल्पनिक कैरेक्टर है हैड बीन एड्रेसिंग संबोधित कर रहे थे अ क्राउड एक भीड़ को ऑफ हॉलीडे मेकर्स यानी छुट्टी मनाने के शौकीन लोगों की और अ सोलम कॉन्फ्रेंस या फिर ये एक गंभीर सभा थी of emporium owners emporium owners यानी व्यवसायी लोगों की, व्यवसाय करने वाले लोगों की। I do not know मैं नहीं जानता बट I do know लेकिन मैं ये जानता हूँ दैट के he said उसने कहा था दैट के ही हेटेड लेजीनेस उसे आलस्य से नफरत है मोर देन एनीथिंग एल्स किसी और चीज से ज्यादा। एंड हेल्ड it और वो उसको मानता था द ग्रेटेस्ट ऑफ़ सिंस यानी महानतम पाप, सबसे बड़ा पाप वो आलस्य को मानता था। I believe to यानी मेरा भी विश्वास है दैट के ही डिलीवर्ड कि उसने दिया सम जजमेंट कुछ निर्णय ऑन पर्सन्स उन लोगों पर who waste time जो समय बर्बाद करते हैं। बट I have forgotten लेकिन मैं भूल गया हूँ his reasons उसके कारण, यानी उसने कारण क्या बताए एंड इंस्टेंसेस और जो उसने उदाहरण दिए। एंड टू बी फ्रैंक और सही बात बोलूं तो would count it a disgraceful waste, would count it मैं इसको मानूँगा अ डिसग्रेसफुल एक अपमानजनक वेस्ट ऑफ टाइम समय की बर्बादी, टू डिस्कवर अगेन फिर से पता लगाना what they वर कि वो कारण और वो उदाहरण क्या थे। Mister Selfridge did not mention, mister Selfridge ने मेंशन नहीं किया था, यानी उल्लेख नहीं किया था अस हमारा बाय नेम नाम से। बट is hardly possible लेकिन मुश्किल से ही ये संभव है टू डाउट यानी संदेह करना दैट के he had us in mind कि हम ही उसके दिमाग में थे थ्रू आउट his attack यानी उसके पूरे आक्रमण के दौरान ऑन आइडलनेस जो कि वो आलस्य के ऊपर कर रहे थे, यानी जो भाषण दे रहे थे आलस्य के ऊपर, उस पूरे टाइम के दौरान हम ही उनके दिमाग में थे। परहैप्स शायद he had a frantic vision उसको एक फ्रेंटिक माने पागलपन से भरा हुआ विजन माने सपना आया था of the pair of us यानी हम दोनों के, पेयर में दो लोग होते हैं तो हम दोनों के लाइंग लेटे हुए फ्लैट चित्त ऑन आर बैक्स अपनी पीठ के बल ऑन the मूर यानी वो जो मूर है, वो जो बंजर जगह है वहां पर।
वेस्टिंग टाइम समय बर्बाद करते हुए रॉयली शाही रूप से वाइल जबकि the world's work संसार का काम वेटेड इंतज़ार कर रहा था टू बी डन किए जाने के लिए। एंड और इंसिडेंटली इत्तेफाकन टू बी आफ्टरवर्ड्स बाद में बॉट एंड सोल्ड यानी बेचा गया, खरीदा गया इन सेल्फ्रिज स्टोर सेल्फ्रिज के स्टोर में। मिस्टर सेल्फ्रिज के स्टोर में I hope मुझे उम्मीद है he had for the sight should have done him good I hope he had मुझे उम्मीद है कि उसने ऐसा किया था फॉर क्योंकि the site दृश्य should have done him good उसका फ़ायदा ही करता। We are a pleasing spectacle हम जो है वो एक प्लीजिंग माने खुश करने वाला स्पेक्टेकल दृश्य होते हैं एट एनी रेट कुल मिलाकर। बट लेकिन when we are doing nothing जब हम कुछ नहीं कर रहे होते हैं it would do any man's heart तो ये किसी भी व्यक्ति के हार्ट के लिए यानी हृदय के लिए अच्छा होगा। गुड टू सी अस हमको देखना, यानी जब हम आलस्य में पड़े होते हैं तो ऐसे समय हमको देखना किसी भी व्यक्ति के दिल के लिए अच्छा होगा। Even in the most fragmentary and baffling vision even यहाँ तक कि इन the most fragmentary जरा से भी टूटे फूटे हुए एंड बैफलिंग और कंफ्यूजिंग यानी अस्त व्यस्त से विजन माने सपने में। तो हमको अगर कोई सपने में भी देख ले इस तरीके से लेटे हुए, आराम करते हुए तो उसके दिल को सुकून मिलेगा अच्छा लगेगा। अनफॉर्चुनेटली दुर्भाग्य से Mister Selfridge had probably already made up his mind Mister Selfridge ने हैड प्रोबेबली संभवतः ऑलरेडी पहले ही मेड अप his mind अपना दिमाग तैयार कर रखा था अबाउट the सिन पाप के बारे में as he would call it जैसा कि वो इसको पुकारता था ऑफ़ लेजीनेस मीन्स आलस्य के एंड सो और इसलिए वॉज़ not open वो खुला हुआ नहीं था टू कन्विक्शन इस विश्वास के प्रति, यानी हमारी बात के प्रति, हमारे विश्वास के प्रति वॉज़ not ready वो तैयार नहीं था टू बी प्लीज्ड खुश होने के लिए। It is a पिटी ये बड़ी दया की बात है एंड ऑल द मोर और और भी ज़्यादा दया की बात इसलिए है सो because क्योंकि his views उसके विचार सीम टू मी मुझको लगते हैं टू बी रॉन्ग गलत एंड क्वाइट डेफिनेटली और एकदम निश्चित तौर पर हार्मफुल खतरनाक।
ऑल द ईविल, सारी बुराई, इन दिस वर्ल्ड, इस संसार में, इज़ ब्रॉट अबाउट, लाई गई है, पैदा की गई है, बाय पर्सन्स, उन लोगों के द्वारा, हु आर ऑलवेज, जो कि हमेशा होते हैं up and doing. Up and doing का मतलब होता है कुछ ना कुछ करते रहना, तो हमेशा कुछ ना कुछ करते रहते हैं। बट डू नॉट नो, लेकिन ये नहीं जानते, व्हेन, कब, they ought to be up, उनको उठना चाहिए, नॉर, और ना ही वो ये जानते हैं, what they ought to be doing, कि उनको क्या करना चाहिए। द डेविल, शैतान, आई टेक it, मैं ऐसा मानता हूँ, इज स्टिल, अभी भी है, द बिजिएस्ट क्रीचर, सबसे ज़्यादा व्यस्त प्राणी, इन द यूनिवर्स, इस ब्रह्मांड का, इस कायनात का। And I can quite imagine, और मैं पूरी तरह कल्पना कर सकता हूँ, हिम, उसको, डिनाउंसिंग, आलोचना करते हुए, लेजीनेस, आलस्य की, एंड बिकमिंग एंग्री, और नाराज होते हुए, at the smallest waste of time, थोड़े से थोड़ा भी समय बर्बाद होने पर। यानी शैतान सबसे ज़्यादा व्यस्त प्राणी है और थोड़ा सा भी अगर कोई समय बर्बाद करता है तो शैतान नाराज हो जाता है। इन हिज किंगडम, उसके राज्य में, I will वेजर, मैं शर्त लगाने को तैयार हूँ, नोबडी इज अलाउड, किसी को भी अनुमति नहीं मिलती, टू डू नथिंग, कुछ ना करने की, यानी आलस्य करने की, कुछ ना करने की, not even for a single afternoon, यहाँ तक कि एक आफ्टरनून, यानी एक दोपहर, आफ्टरनून दोपहर बाद का समय होता है, तो एक सायकाल के भी लिए किसी को आराम की अनुमति नहीं होती। द वर्ल्ड, संसार, वी ऑल फ्रीली एडमिट, हम सभी मुक्त रूप से, आज़ाद रूप से स्वीकार कर सकते हैं, इज, वो है, इन अ मडल, मडल आप कह सकते हैं कंफ्यूजन में, कीचड़ में, परेशानी में। बट, लेकिन, आई फॉर वन, मैं अकेला, डू नॉट थिंक, नहीं सोचता, दैट के इट इज़ लेजीनेस, ये आलस्य है, दैट हैज़ ब्रॉट, जो ले आया है, इट, इसको, यानी इस संसार को, टू सच अ पास, ऐसी हालत में। It is not the active virtues, ये एक्टिव वर्च्यूज नहीं है, यानी ये सक्रियता वाले गुण नहीं हैं, काम करने वाले गुण नहीं हैं, दैट इट लैक्स, जिनकी इसमें कमी है, यानी इस संसार में ऐसे लोगों की कमी नहीं है जो कि एक्टिव हैं, कार्य करते रहते हैं। बट, बल्कि the passive ones, passive ones जो निष्क्रिय लोग हैं या निष्क्रिय जो क्वालिटीज़ हैं, गुण हैं, ऐसी उनकी कमी है, यानी ऐसे लोगों की कमी है जो पैसिव रहते हैं, जो निष्क्रिय रहते हैं, जो आलस्य में रहते हैं। ज़्यादातर लोग इस दुनिया के एक्टिव रहते हैं, कुछ ना कुछ करते रहते हैं। It is capable of anything, it यानी कि ये संसार, ये कायनात, इज कैपेबल समर्थ है, ऑफ़ एनीथिंग किसी भी चीज़ में बट काइंडनेस सिवाय दया के एंड अ लिटिल और थोड़ा सा स्टेडी थॉट स्थिर विचारों के। There is still plenty of energy यानी अभी भी प्लेंटी माने खूब सारी एनर्जी माने स्रोत ऊर्जा खूब सारी ऊर्जा है, ढेरों ऊर्जा है अभी भी इन the world संसार में। अब ये जो ब्रैकेट में दिया हुआ है, इसको बाद में पढ़ते हैं। पहले ये जो सेंटेंस है, यहाँ जुड़ा हुआ है। <clears throat> बट तो ये जो संसार है, बहुत सारी एनर्जी से भरा हुआ है बट लेकिन मोस्ट ऑफ़ it इसमें से ज़्यादातर जो एनर्जी है, जो ऊर्जा है is simply misdirected misdirected माने गलत दिशा में जा रही है। सिंपली साधारणतया। तो जो संसार की ऊर्जा है, वो गलत दिशा में जा रही है। अब इसको देखते हैं जो ब्रैकेट में दिया हुआ है। There never were more fussy people about यानी पहले कभी इतने फसी माने बिज़ी या व्यस्त या फिर एक्टिव यानी सक्रिय लोग पहले कभी नहीं रहे जितने संसार में आज हैं। इफ़ यदि फॉर एग्ज़ाम्पल उदाहरण के लिए इन जुलाई 1914 जुलाई 1914 में। अब ये जुलाई 1914 को आप अच्छे से मार्क कर लीजिएगा, ख़ास है ये जुलाई 1914 आ, तो जुलाई 1914 में ऐसा क्या हुआ था? आपको याद होगा 1914 किसके लिए जाना जाता है? फ़र्स्ट वर्ल्ड वॉर शुरू हुआ था, तो इसीलिए ये जुलाई 1914 उसने मेंशन किया है। तो फॉर एग्जांपल इन जुलाई 1914 यानी कि 1914 की जुलाई में क्या आगे बढ़ते हैं। When there was जबकि था सम कैपिटल कुछ अच्छा सा बड़ा मतलब ख़ास आइडलिंग माने आराम करने लायक आलस्य करने लायक वेदर मौसम मतलब अच्छा खासा मौसम था जुलाई का महीना 1914 में और मज़े करने चाहिए थे लोगों को, आलस्य से पड़े रहने चाहिए था। एवरीबडी हर कोई एम्परर्स सम्राट किंग्स राजा आर्क ड्यूक्स स्टेट्समैन यानी कि ये जो पॉलिटिशियंस हैं, राजनीतिज्ञ जनरल्स सेना के जनरल जर्नलिस्ट जो पत्रकार हैं had been suddenly smitten with यानी अचानक से सडनली अचानक से स्मिटन विद यानी उनको ख्याल आया, यानी उनको कोई चीज़ छू गई, चुभ गई आ, वो क्या थी? एन इंटेंस डिजायर एक बड़ी गहरी इच्छा टू do nothing आ, कुछ न करने की अच्छा अगर हो गई होती, ये कह रहा है वो, है ना, क्योंकि ऐसा हुआ ही नहीं, आ, उनको कुछ ना करने की इच्छा तो हुई नहीं, तो अगर उनको ऐसी इच्छा हो गई होती कि भाई हमें कुछ नहीं करना है, जस्ट टू हैंग अबाउट, हमें केवल घूमते रहना है, पड़े रहना है, इन द सनशाइन, धूप में, एंड कंज्यूम टोबैको, और हमें तंबाकू पीना है, देन तब we should all have been, हम सब रहे होते, मच बेटर ऑफ, बहुत ज़्यादा अच्छे, देन वी आर नाउ, जितने कि हम अब हैं। तो वो कह रहा है कि अगर जुलाई 1914 में ये सारे लोग, अगर इनको एक इच्छा हुई होती कि भाई हम सबको आलस्य करना है, पड़े रहना है, तंबाकू पीना है, तो दुनिया बेहतर होती जितनी कि वो अब है, यानी कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर नहीं हुआ होता। और फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद सेकंड वर्ल्ड वॉर जो हुआ, उसके बीच भी फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद जो वारसाई की संधि हुई थी, वो इतनी ख़राब संधि थी कि वही जिम्मेदार थी सेकंड वर्ल्ड वॉर के लिए। तो अभी उसके बारे में भी वो बात करेगा आ, कि पहले तो उनको ये ख्याल नहीं आया कि आलस्य से पड़े, सब लोग लग गए, एक्टिव हो गए, साहब ये करना है वो करना है, और अटैक कर दिया एक दूसरे पे और मर गए इतने सारे लोग। बट नो, लेकिन नहीं, द डॉक्ट्रिन यानी सिद्धांत ऑफ द स्ट्रेन्यूअस लाइफ, यानी मेहनत कश जीवन का, स्ट्रेन्यूअस माने मेहनती, labour, full of labour, full of hard work, तो मेहनत कश जीवन का जो सिद्धांत है, स्टिल वेंट, स्टिल माने अभी भी, वेंट चल रहा था, अनचैलेंज्ड माने बिना किसी चुनौती के। There must be no time wasted, बिल्कुल भी समय बर्बाद नहीं करना है। समथिंग मस्ट बी डन, कुछ तो किया जाना चाहिए, ऐसा ख्याल उनके दिमाग में आया। ये नहीं कि मजे से पड़े रहें, तंबाकू पीते रहें। एंड और एज we know, जैसा कि हम जानते हैं, समथिंग वॉज डन, कुछ तो किया गया, और क्या हुआ वो भी हम सभी जानते हैं। 1914 से लेकर 1918 तक दे दनादन, इसके ऊपर अटैक उसके ऊपर अटैक चलता रहा। अगेन फिर से सपोज मान लीजिए आर स्टेट्समैन, हमारे जो राजनीतिज्ञ हैं, इंस्टेड ऑफ, इंस्टेड ऑफ बजाय, रशिंग ऑफ दौड़ने के, टू वारसाई, वारसाई को विद अ बंडल ऑफ, एक ढेर के साथ, इल डाइजेस्टेड यानी बुरे ख्याल से आए हुए नोशंस, विचार, and a great deal of energy और ढेर सारी ऊर्जा के साथ, टू डिसिपेट, डिसिपेट को आप कह सकते हैं कि जो उनको खर्च करनी थी, यानी उनके पास ढेर सारी ऊर्जा थी जो उनको खर्च करनी थी, और एक ढेर था, एक बंडल था उनके बुरे से ख़राब से विचारों का। तो ये सारे लोग कहाँ पहुँच गए? वारसाई में दौड़ गए।
Had all taken a fortnight off, अगर ऐसा होता कि ये सारे लोग एक फोर्टनाइट ऑफ कर लेते, यानी एक पखवाड़ा की छुट्टी ले लेते सारे लोग, फ्रॉम ऑल करस्पॉन्डेंस, सारे पत्राचार से, एंड इंटरव्यूज, और सारे इंटरव्यूज यानी साक्षात्कार बोलते हैं उसको हिंदी में, तो सारे साक्षात्कारों से, एंड what not, और क्या क्या इन लोगों ने जो नहीं किया उन सबसे अगर ये लोग छुट्टी ले लेते, and had simply lounged about, और केवल बस आराम से पड़े रहते, ऑन सम हिल साइड, किसी पहाड़ी के किनारे, और अदर, या फिर किसी दूसरी जगह पड़े रहते, एपरेंटली स्पष्ट रूप से, डूइंग नथिंग, कुछ ना करते हुए, फॉर द फर्स्ट टाइम, पहली बार, इन their energetic lives, अपने ऊर्जा से भरे हुए जीवन में, देन तो दे माइट हैव गॉन, वो जा सकते थे, to their so called peace conference, अपनी सो कॉल्ड को हिंदी में बोलते हैं तथाकथित, तो अपनी तथाकथित पीस कॉन्फ्रेंस, शांति सम्मेलन में, एंड कम अवे, और आ सकते थे अगेन फिर से, विद their reputations, अपनी रेप्यूटेशन होती है ख्याति, प्रसिद्धि, अपनी ख्याति के साथ, स्टिल अनसॉइल्ड, स्टिल अभी भी, अनसॉइल्ड माने बिना ख़राब हुए, बिना बिगड़े, सॉइल माने गंदा हो जाना, मैला हो जाना, तो उनकी जो ख्याति है अभी भी मतलब साफ रहती, साफ सुथरी होती उनका नाम, and the affairs of the world, और सारी दुनिया के जो मामले हैं, इन गुड ट्रिम, वो भी अच्छी हालत में होते। ट्रिम माने काटना छांटना होता है, ट्रिमिंग करते हैं ना आप, दाढ़ी जो लड़के हैं वो दाढ़ी की ट्रिमिंग करते होंगे, तो इन गुड ट्रिम, तो जो संसार के मामलात हैं वो अच्छी कंडीशन में होते, अच्छे कटे छटे होते, बढ़िया रहते अगर ये लोग वारसाई की संधि ना करते, क्योंकि वारसाई की संधि ने तो और भी मामला बिगाड़ दिया और सेकेंड वर्ल्ड वॉर हुआ उसकी वजह से। तो फिर आगे बढ़ते हैं। Even at the present time, यहाँ तक कि जो वर्तमान समय है, वर्तमान समय में भी, इफ़ अगर, हाफ द पॉलिटिशियंस, आधे राजनीतिज्ञ, इन यूरोप, यूरोप में, वुड रेलिंक्विश, मतलब वो छोड़ दें, द नोशन, ये विचार, दैट के लेजीनेस इज अ क्राइम, आलस्य एक अपराध है, एंड गो अवे, और चले जाएं, एंड डू नथिंग, और कुछ ना करें, फॉर अ लिटिल स्पेस, थोड़े समय के लिए, वी शुड सर्टेनली गेन, तो हमें निश्चय ही फायदा होगा, बाय इट, इससे। Other examples come crowding into the mind, other examples दूसरे उदाहरण, कम क्राउडिंग यानी इकट्ठे होते आ रहे हैं, इनटू द माइंड दिमाग में। दस इस प्रकार, एवरी now and then मतलब हर बार कभी कभी सर्टेन रिलीजियस सेक्ट्स कुछ धार्मिक पंथ होल्ड कॉन्फ्रेंसेस सभाएँ करते हैं। बट लेकिन दो यद्यपि there are evils abroad बहुत सारी बुराइयाँ हैं बाहरी संसार में दैट आर माउंटेन्स हाई जो कि पहाड़ियों की तरह ऊँची हैं। Though the fate of the civilization यद्यपि the fate माने भाग्य ऑफ़ सिविलाइजेशन सभ्यता का इज़ स्टिल डाउटफुल अभी भी शंकाओं से भरा हुआ है। The members सदस्य हु अटेंड जो कि भाग लेते हैं these conferences इन सम्मेलनों में, धार्मिक सम्मेलनों में स्पेंड their time वो अपना समय बिताते हैं कंडेमनिंग माने आलोचना करते हुए the length लंबाई ऑफ़ लेडीज़ स्कर्ट्स औरतों की स्कर्ट की एंड नोइजीनेस और शोर की ऑफ़ डांस बैंड्स जो डांस बैंड्स हैं, यानी जो नाच करने वाले जो ग्रुप हैं, उनकी आलोचना करते हुए ये सम्मेलन अपना समय बिताते हैं। यानी जो संसार की वास्तविक बुराइयाँ हैं, उन पर तो कोई डिस्कशन नहीं होता इन धार्मिक सम्मेलनों में। डिस्कशन किस चीज़ पे होता है कि भाई औरतें आजकल बड़े छोटे कपड़े पहन रही हैं और ये जो डिस्को में डांस होता है, ये बड़ा नॉइज़ करता है, बड़ा शोर शराबा करते हैं ये लड़के लड़कियाँ, इस पर डिस्कशन होता है। They would all be better employed they वो लोग, यानी ये जो धार्मिक सम्मेलनों में जाने वाले लोग हैं, वो बेटर एम्प्लॉयड होंगे, यानी बेहतर तरीके से वो काम कर सकते हैं लाइंग फ्लैट अगर वो बस चित्त पड़े रहें ऑन their back अपनी पीठ के बल समवेयर कहीं स्टीयरिंग घूरते रहें एट द स्काई आकाश को एंड रिकवरिंग और पुनः प्राप्त करते रहें their mental health अपना मानसिक स्वास्थ्य। द आइडिया ये विचार दैट के लेजीनेस इज़ यानी आलस है द प्राइमरी सिन मुख्य या प्रारंभिक पाप एंड the accompanying doctrine और उसके अकम्पनिंग माने साथ वाला डॉक्ट्रिन सिद्धांत ऑफ़ द स्ट्रेन्यूअस लाइफ यानी मेहनत कश जीवन का आर वेरी प्रिवलेंट बहुत प्रचलन में है इन अमेरिका अमेरिका में। And we can not escape और हम बचकर नहीं निकल सकते द फैक्ट इस बात से, इस तथ्य से दैट कि अमेरिका इज़ अमेरिका है एन अमेजिंगली एक आश्चर्यजनक रूप से प्रॉस्पेरस कंट्री समृद्ध देश।
बट लेकिन नेदर can we escape ना ही हम बचकर निकल सकते हैं the fact इस तथ्य से दैट के सोसाइटी समाज देयर वहाँ पर, यानी कि अमेरिका में is in यहाँ एन की बजाय इन होना चाहिए। इज़ माने है इन सच अ कंडीशन ऐसी दशा में दैट के all its best contemporary writers इसके सबसे अच्छे कंटेम्प्रेरी माने समकालीन राइटर्स लेखक आर हैं सेटायरिस्ट व्यंगकार। क्यूरियसली एनफ क्यूरियस यानी उत्सुकता, उत्सुक रूप से पर्याप्त उत्सुक रूप से एनफ माने पर्याप्त और क्यूरियसली उत्सुक रूप से। Most of the great American writer most of the यानी ज़्यादातर महान अमेरिकी लेखक हैव not hesitated यानी नहीं झिझके हैं टू प्रेज तारीफ़ करने में आइडलनेस आलस्य की। And it has often been और ये अक्सर रही है their faculty उनकी क्षमता फॉर डूइंग नथिंग कुछ ना करने की एंड प्रेजिंग देमसेल्व्स और अपनी तारीफ़ करने की फॉर डूइंग it ऐसा करने की। That has been their salvation जो उनका मोक्ष रहा है, जो उनका आ, मतलब उद्देश्य रहा है कि पहले वो कुछ करते नहीं हैं और फिर अपनी इस बात के लिए तारीफ़ करते हैं कि उन्होंने ज़िंदगी में कुछ किया नहीं। दस इस प्रकार थोरियो ये एक ऑथर है, दार्शनिक है। विदाउट his capacity अपनी क्षमता के बिना फॉर आइडलिंग आलस्य करने की एंड डूइंग नथिंग और कुछ न करने की more than appreciate the Milky Way यानी मोर यानी ज़्यादा देन अप्रिशिएट तारीफ़ करने के, प्रशंसा करने के द मिल्की वे जो आकाश गंगा है वुड बी वो होता अ कोल्ड प्रिग कोल्ड माने ठंडा प्रिग माने उपदेशक। तो अगर उसके अंदर ये क्षमता नहीं होती, यानी कि थोरियो के अंदर ये क्षमता थी कि वो आलस्य करता था और कुछ भी नहीं करता था तो अगर उसके अंदर ये क्षमता ना होती तो विदाउट his capacity अपनी इस क्षमता के बिना अगर वो मिल्की वे की तारीफ़ करता तो वो एक कोल्ड प्रिग होता, यानी एक बड़ा नीरस सा उपदेशक होता। एंड और विटमैन वॉल्ट विटमैन से आप परिचित होंगे। वॉल्ट विटमैन एक फ़ेमस पोइट है अमेरिका का। रॉब्ड ऑफ़ his habit अगर उसे रॉब्ड माने निकाल ली जाए, उसे दूर कर दी जाए his habit उसकी आदत ऑफ़ लाउंजिंग राउंड यानी आराम से पड़े रहने की with his hands in his pockets अपने हाथ अपनी जेब में डाल कर एंड his innocent delight और उसका जो मासूम खुशी है इन this pass time इस मनोरंजन में, अगर ये सब उसकी पर्सनैलिटी से निकाल दिया जाए तो वॉल्ट विटमैन क्या होगा? Would be merely a large sized ass तो वो मियरली माने केवल ए लार्ज साइज्ड एक बड़े आकार वाला आस गधा होगा। एनी फूल कोई भी मूर्ख can be हो सकता है फंसी यानी व्यस्त एंड रिड हिमसेल्फ और अपने आप को छुटकारा दिला सकता है ऑफ़ एनर्जी अपनी ऊर्जा से ऑल ओवर the place यानी किसी भी जगह जाकर सारे स्थानों पर बट लेकिन अ मैन एक व्यक्ति को हैज़ टू हैव समथिंग यानी कुछ होना चाहिए इन हिम उसके अंदर बिफोर इससे पहले कि ही can settle down वो सेटल हो सके, स्थापित हो सके टू do nothing कुछ ना करने के लिए, यानी कुछ ना करने के लिए व्यक्ति के अंदर कुछ होना चाहिए, इसके लिए हिम्मत चाहिए। He must have reserves उसके पास भंडार होने चाहिए टू ड्रॉ अपॉन जिनमें से वो खर्च कर सके। मस्ट बी एबल उसको समर्थ होना चाहिए टू प्लंज इनटू यानी डूब जाने में स्ट्रेंज स्लो रिवर्स स्ट्रेंज यानी विचित्र स्लो धीमी रिवर्स नदियाँ। तो धीमी स्लो रिवर्स में डूबने की उसमें क्षमता होनी चाहिए और वो रिवर्स किसकी? ऑफ़ ड्रीम सपने की एंड रेवरी ये दिवा स्वप्न होते हैं। दिवा स्वप्न की मस्ट बी एट हार्ट उसको होना चाहिए दिल से अ पोइट एक कवि, तभी वो ऐसा कर सकता है। वर्ड्सवर्थ वर्ड्सवर्थ से तो आप परिचित हैं विलियम वर्ड्सवर्थ, उस पर मैंने बहुत सारे वीडियो भी अपलोड किए हैं। टू हुम जिसके पास वी गो हम जाते हैं वेन जब मोस्ट अदर पोइट्स ज़्यादातर दूसरे कवि फेल अस हमको असफल कर देते हैं। न्यू जानता था, यानी वर्ड्सवर्थ जानता था the value कीमत ऑफ़ डूइंग नथिंग कुछ ना करने की। नोबडी कोई भी नहीं नोबडी you में से आप कह सकते हैं कि कोई भी नहीं कुड do it better इसको बेहतर तरीके से कर सकता था। एंड you may discover और आप पा सकते हैं, देख सकते हैं, पता लगा सकते हैं इन his work उसकी रचनाओं में द बेस्ट अमाउंट सबसे अच्छी अच्छा अमाउंट नहीं है अकाउंट है, आँखें मेरी बहुत कमज़ोर हो रही हैं। द बेस्ट अकाउंट अकाउंट माने लेखा जोखा या वर्णन डिस्क्रिप्शन तो सबसे अच्छा वर्णन ऑफ़ द मैटर इस मामले का।
He lived, वो जिया, लॉन्ग इनफ, यानी काफ़ी पर्याप्त लंबी ज़िंदगी जिया, to retract most of his youthful opinions. Retract का मतलब होता है वापस लेना, तो वापस लेने के लिए मोस्ट ऑफ यानी ज़्यादातर his youthful opinions, उसकी जो युवावस्था की राय थी, उसके जो युवावस्था के विचार थे। But I do not think, लेकिन मुझे नहीं लगता, that he ever went back, कि वो कभी भी वापस गया हो या उसने वापस लिया हो, ऑन his youthful notion, अपना युवावस्था का विचार, दैट के अ मैन कुड हैव, कि एक व्यक्ति नहीं रख सकता था, no healthier and more spiritualising employment, कोई भी ज़्यादा स्वास्थ्यप्रद एंड मोर स्पिरिचुअलाइजिंग और ज़्यादा आध्यात्मिक एम्प्लॉयमेंट काम, देन आइडलिंग अबाउट यानी फालतू घूमने से, एंड स्टेयरिंग एट नेचर और प्रकृति को देखने से, घूरने से। It is true, ये सच है, दैट के ही is very angry, वो बहुत नाराज हुआ है, इन वन पोइम, एक कविता में, विद सम जिप्सीज, कुछ जिप्सी लोगों से, जिप्सी यही जो घुमंतु लोग होते हैं, because क्योंकि they had apparently done absolutely nothing, उन्होंने अपरेंटली स्पष्ट रूप से डन किया था एब्सोल्युटली नथिंग, बिल्कुल कुछ भी नहीं, फ्रॉम द टाइम, उस समय से लेकर ही पास देम, जब वो उनके पास से गुजरा था, at the beginning of his walk, अपनी, अपने टहलने की शुरुआत में, टू द टाइम, तब से लेकर उस समय तक, when he pass them again, जब वो दोबारा उनके पास से होकर गुजरा, ट्वेल्व आवर्स लेटर, बारह घंटे बाद। तो इन बारह घंटों में उन लोगों ने बिल्कुल कुछ भी नहीं किया था और इस बात से वर्ड्सवर्थ बड़ा नाराज था अपनी उस कविता में। लेकिन, बट लेकिन, दिस इज रेशल प्रेजुडिस, ये रेशल मीन्स प्रजातीय, प्रेजुडिस माने पूर्वाग्रह है, टिंज्ड माने मिला हुआ, आई सस्पेक्ट मुझे लगता है, विद एनवी यानी ईर्ष्या से, फॉर क्योंकि दो, हालाँकि he had done, he had not done much, उसने खुद भी कोई कुछ ज़्यादा नहीं किया था, लेकिन they had done even less, उन्होंने उससे भी कम किया था, यानी वो कम से कम टहल कर तो आया था, बारह घंटे कहीं घूम कर तो आया था, उन्होंने उससे भी कम किया था, यानी उन्होंने वो तो कहीं घूमे भी नहीं, वहीं की वहीं पड़े रहे पिछले बारह घंटे से।
If he were alive today अगर वो आज ज़िंदा होता I have no doubt तो मुझे बिल्कुल भी शक नहीं है he would preach तो वो भाषण देता his doctrine अपने इस सिद्धांत को फैलाता मतलब कि मोर फर्वेंटली ज़्यादा ऊर्जा के साथ, ज़्यादा उत्साह के साथ एंड मोर फ्रीक्वेंटली और ज़्यादा बार फ्रीक्वेंटली माने बार बार देन एवर यानी पहले कभी की बजाय। And he would probably attack और वो संभवतः अटैक करता, आलोचना करता मिस्टर सेल्फ्रिज मिस्टर सेल्फ्रिज की एंड डिफेंड अस और हमारी, हमें डिफेंड करता, हमारी वकालत करता। बिगिनिंग यानी कहते हुए लास्ट वीक पिछले सप्ताह दे लॉइटर्ड वो घूम रहे थे on a lone wide moor एक अकेले निर्जन स्थान पर। तो ऐसे करके हमारे ऊपर वो कविता लिखता। In a series of capital sonnets यानी एक श्रृंखला वो लिखता ऑफ़ कैपिटल सोनेट्स यानी बहुत अच्छी अच्छी सोनेट्स की which would not जो कि नहीं होती बाय the way कुल मिलाकर अट्रैक्ट the slightest attention यानी थोड़ा सा भी ध्यान नहीं खींचती। अट्रैक्ट माने खींचना the slightest माने थोड़ा सा भी अटेंशन ध्यान। तो क्यों नहीं ध्यान खींचती? क्योंकि जो आज की दुनिया में लोग हैं, उनको ऐसा बिल्कुल पसंद नहीं है कि टाइम वेस्ट किया जाए। तो ऐसी कविताएँ उसकी पसंद नहीं की जाती। हालाँकि वो अगर ज़िंदा होता तो हमारे ऊपर कविता लिखता कि हमने अपना ऐसे समय बर्बाद किया, ऐसे हम घूमते रहे, लेकिन ये बिल्कुल भी पसंद नहीं की जाती। तो ये क्वेश्चन आ सकता है आपसे कि इस प्रकार की कविताएँ विलियम वर्ड्सवर्थ की क्यों पसंद नहीं की जाती? तो आपको यही जवाब देना है क्योंकि आज की दुनिया बहुत बिज़ी है और ऐसा कोई भी कविता या ऐसी कोई भी बात लोगों को पसंद नहीं आती जहाँ टाइम वेस्ट करने की बात कही गई हो। और मैंने तो खुद ही आपसे शुरुआत में कहा था कि बच्चों इस बात को दिल पे मत ले लेना कि हमें टाइम वेस्ट करना है। He would tell us वो हमको बताता दैट द होल वर्ल्ड कि ये जो सारा संसार है वुड बी बेटर ऑफ़ बेहतर स्थिति में होता if it spent अगर ये खर्च करता या बिताता एवरी पॉसिबल मोमेंट हर संभव क्षण it could जो ये बिता सकता था दीज नेक्स्ट टेन ईयर्स ये जो अगले दस साल हैं लाइंग फ्लैट चित्त पड़े रहकर ऑन इट्स बैक अपनी पीठ के बल ऑन अ मूर एक निर्जन स्थान पर डूइंग नथिंग कुछ ना करते हुए। And he would be right और वो सही होता। तो ये तो था निबंध, लेकिन जैसा कि मैंने पहले भी कहा, इसको अपनाना बिल्कुल नहीं है। अच्छा निबंध था, अच्छी लैंग्वेज में लिखा है और हमको पढ़कर अच्छा भी लगा, हँसी भी आई, मुस्कुराए भी हम, लेकिन हम ऐसा नहीं कर सकते भाई। अगर मान लीजिए संसार के सभी लोग ऐसा करते, और ये क्रिटिकल क्वेश्चन आएगा भी आपके एग्जाम में कि क्या आप सहमत हैं J. B. Priestley से, तो आपको यही बताना है कि अगर ये बातें सुनने में बहुत अच्छी लग रही हैं, पढ़ने में बहुत अच्छा लग रहा है J. B. Priestley जो कह रहा है, लेकिन अगर सारे लोग दुनिया के ऐसा करेंगे तो फिर तो हम अभी भी वहीं गुफाओं में रह रहे होते, हमारे पास ना तो मकान होते ना कपड़े होते, वही जो पेड़ों की छाल और पत्ते लपेट के हम लोग गुफाओं में अभी भी रह रहे होते, वही कच्चा मांस खा रहे होते। तो संसार में जितनी भी प्रगति हुई है, सिविलाइजेशन जितनी भी आगे बढ़ी है, उन्हीं लोगों की वजह से बढ़ी है जिन्होंने कोशिशें की हैं, जिन्होंने कुछ काम किया है। ये हाँ अलग बात है कि मिसयूज़ हुआ है चीज़ों का, जैसे कि ये एटॉमिक एनर्जी है तो उसका वो कितनी एनर्जी होती है अगर उसको हम सही दिशा में लगाएं, लेकिन एटम बम बनाने में हम जो उसको यूज़ कर रहे हैं तो वो मिसगाइडेंस है। आ, लोगों का जो दिमाग है वो सही तरीके से मोल्ड नहीं किया गया है, ट्रेन नहीं किया गया है, उनको अच्छी शिक्षा नहीं मिली है। आप देखते हैं ये जो क्रिमिनल्स होते हैं पुलिस से दो कदम आगे होते हैं, तो क्या उनके अंदर प्रतिभा की कमी है, क्या उनके अंदर इंटेलेक्ट की कमी है? नहीं, वो उतने ही इंटेलिजेंट हैं, लेकिन उनके उस इंटेलेक्ट को सही दिशा नहीं मिली है। तो आ, ऐसा नहीं है कि हमें कुछ करना नहीं चाहिए, लेकिन हमें सही दिशा में काम करना चाहिए। तो ठीक है, ये वीडियो मैं यहीं समाप्त करती हूँ। धन्यवाद।